गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम करेंगे practice set five. Practice set five के अंदर मैंने नंबर सिस्टम पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करा है, क्योंकि नंबर सिस्टम की कुछ ऐसी वैल्यू जो आपको एग्जाम में फंसा सकती है, इसलिए नंबर सिस्टम को ना पढ़ते हुए प्रैक्टिस सेट फाइव ही कर लो, उसमें काफ़ी सारी चीज़ें मैंने आपको बता रखी है। ठीक है, तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। क्वेश्चन कह रहा है how many positive factors, positive factors बोले हैं उसने। पहले आपको बताता हूँ चीज़ें क्या होती है। ये ले लेता हूँ, इधर चला जा, चला गया। एक होता है हमारा prime number, P R I M E prime. एक होता है पॉजिटिव फैक्टर्स और एक होता है हमारा सम। ये तीन अलग अलग चीज़ें हैं, इनको एक साथ मत समझ लेना भाई, एग्जाम में कन्फ्यूज़न हो जाती है कि एक ही है, अलग अलग चीज़ें। प्राइम नंबर का मतलब होता है जैसे प्राइम फैक्टर, जैसे बारह का करना है हमें, तो प्राइम नंबर में क्या होगा भाई, अगर एक फैक्टर है इसका बिल्कुल सही है, ठीक है, पर एक प्राइम नंबर नहीं आता। दो है इसका फैक्टर और तीन से भी जाता है, चार से आता है, पर चार प्राइम प्राइम नंबर नहीं है, ठीक है, और किससे आता है, शायद इन दोनों से ही जाता है और किससे नहीं जाता, तो उसके प्राइम फैक्टर कितने हो गए, दो। लेकिन सम के अंदर वो नहीं होगा, मतलब सॉरी सम कह रहा हूँ, पॉजिटिव, देखने में प्लस लग रहा है, इसे सम लगा, पॉजिटिव में वो नहीं होगा। पॉजिटिव के अंदर क्या आएगा कि जो जो संख्या इसे डिवाइड करती है वो सारे नंबर आ जाएंगे। मतलब इसे चार भी तो काटता है, हम्म, छः भी काटता है, तो वो भी इनके अंदर ऐड हो जाएंगे। अब समझ में आया प्राइम का मतलब। और सम का मतलब क्या है, इसमें तो हम अलग अलग नंबर ले रहे हैं, अब इनका सम कर देंगे, मतलब इनकी वैल्यू का सम है तो वो सम वाली फॉर्म हो जाएगी। सम वाला कभी और आराम से बताऊंगा जब मैं आपको कोर्स बताऊंगा, थोड़ा बड़ा है। पहले आप ये दोनों देख लो, मेन मैं इस पर फोकस करवा रहा हूँ इन दोनों पे ही। प्राइम और पॉजिटिव में ये फ़र्क है। प्राइम का मतलब है सिर्फ प्राइम नंबर में फैक्टराइजेशन होनी चाहिए। बारह को सिर्फ दो और तीन ही तोड़ता है तो सिर्फ दो नंबर हो गए, लेकिन बारह को छः चार भी तोड़ता है, छः भी तोड़ता है, ये प्राइम नंबर नहीं है तो, लेकिन ये पॉजिटिव के अंदर आ जाएंगे। बात समझ में आ गई? थोड़ा बेसिक समझो आप, बेसिक ज़रूरी था, ठीक है। अब जो है इसको सॉल्व करवाता हूँ मैं। तो देखिए इसके अंदर ये मैंने आपको फॉर्म लिख दिया है, number of factors, prime number नहीं, नंबर ऑफ फैक्टर्स का फॉर्मूला क्या होता है, P plus one, Q plus one और आर प्लस वन, इन्फिनिटी तक। पी जो है वो इवन होगा, बाकी सब ऑड हो जाएंगे, ये ऑटोमेटिकली ऑड हो जाएंगे। ये भी मैं आपको बताऊंगा। देखो कभी भी किसी चीज़ का फैक्टर हम करते हैं, जैसे किसी भी नंबर कर दो, चौबीस का कर दो, तो उसका पहले निकलेगा दो, सिर्फ दो एक अकेला नंबर है जो इवन है, उसके बाद जितने भी इसके फैक्टर निकलेंगे ना वो ऑड है। ये कॉन्सेप्ट आपको पता है तो ठीक है, नहीं पता तो बता देता हूँ। किसी भी चीज़ का अगर हम फैक्टर करते हैं उसमें एक दो ही होता है जो इवन है, उसके बाद सारे क्या होते हैं, ऑड होते हैं, इसलिए इसे इवन कहा जाता है और ऑड लिखा जाता है। कभी आपको किताब में अगर ये फॉर्मूला मिले कि भाई आगे इवन है ऑड है, तो कंफ्यूज मत होना, उसका मतलब यही है। थोड़ी आज लंबी क्लास चलेगी क्योंकि नंबर सिस्टम है, बेसिक से ही कराना ज़रूरी है, ठीक है। तो चलो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं।
तो फोर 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 के अगर फैक्टर करे जाए तो आपको पता है फैक्टर से करेंगे तो आएगा पहले टू से कटेगा, ये टू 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 बन जाएगा, फिर दोबारा टू से करेंगे वन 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 बन जाएगा, फिर ये थ्री से करेंगे और फिर ये थर्टी सेवन। बात समझ में आ रही है आपकी? तो प्राइम नंबर तो हमारे तीन मिल गए, अगर प्राइम नंबर पूछा होता तो हमारा आंसर होता तीन, एक दो तीन, क्योंकि दो तो उसमें इंक्लूड हो गया, लेकिन इसमें पूछा है नंबर ऑफ फैक्टर्स, तो इसका मतलब हो गया ये है दो की पावर दो, तीन की पावर एक और थर्टी सेवन की पावर वन। तो यही है हमारे पी क्यू आर, यही है हमारे पी क्यू आर। ये है मेरा पी, ये मेरा क्यू, ये मेरा आर। वैल्यू पुट कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। टू प्लस वन थ्री हो जाएगा, क्यू प्लस वन मतलब दो हो जाएगा, और ये भी कितना हो जाएगा दो। सॉल्व करेंगे दो तीन, दो दूनी चार, दो और चार तिया बारह, तो उसका आंसर, आंसर हो जाएगा डी। बात समझ में आ गई, इसका आंसर हो जाएगा डी। थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन था ये, पर ये ज़रूरी था क्योंकि ये बहुत बड़ा बेसिक है, आधा घंटा लग जाता है इसे समझाने में, लेकिन मैंने फिर भी एक क्वेश्चन के माध्यम से आपको समझा दिया। ठीक है, चलिए करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए आप, कह रहा है what will be the remainder. Remainder पूछा है उसने, तो इनडायरेक्टली वही वाली बात है, रिमाइंडर पूछा है। कह रहा है कि six thirty one multiply by six thirty two multiply by six thirty three. आपको पता है अगर नीचे पाँच है, क्योंकि पाँच से डिवाइड करना है, तो ऊपर कुछ भी हो, कुछ भी हो, पाँच के ऊपर बड़ा कोई भी हो, चाहे छः हो, चाहे सात हो, चाहे आठ हो, चाहे नौ, रिमाइंडर तो वैसे ही पता चल जाएगा आपको। छः है तो आपका वन बचेगा, सात है तो दो बचेगा, आठ है तीन बचेगा, नौ है तो चार बचेगा। तो सबसे आसान तरीका है वन की टू से मल्टीप्लाई कर दें टू आ जाएगा, फिर टू की मल्टीप्लाई थ्री से कर दें क्योंकि लास्ट में थ्री है तो, तो कितना बन जाएगा टू थ्री सिक्स बन जाएगा। लास्ट में कोई भी नंबर आ रहा हो लेकिन लास्ट में तो छः ही आएगा ना, आगे कोई भी नंबर हो लेकिन लास्ट में तो क्या आएगा छः, तो नीचे फाइव है तो रिमाइंडर कितना बचा वन, तो आपका आंसर हो जाएगा वन। आप चाहो तो इसे दो तरीके से कर सकते हैं, दिखाता हूँ आपको। आपके सामने वैल्यू दिख रही होगी। अब मैं इसे अगर फाइव से डिवाइड करूँ तो सिक्स थर्टी तक पूरा डिवाइड होता है, रिमाइंडर बचता है वन, वन छोड़ दो उसका। इसको करेंगे तो रिमाइंडर बचेगा टू, इसको करेंगे तो रिमाइंडर बचेगा थ्री। समझ में आ रहा है? तो इनको ही मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, क्या आ रहा है सिक्स ही आ रहा है। सिक्स बाय फाइव दोबारा डिवाइड करेंगे तो क्या बच रहा है लास्ट में वन। ठीक है, तो बी हो जाएगा इसका ऑप्शन बी। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। चलिए आते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, कह रहा है what is the least number added to seven hundred so that the number become multiply of seventeen. मतलब कह रहा है कि ये आपका सात सौ है, सत्रह से भाग करना है तो भाग कर दीजिए, ये आपका जाएगा फोर से जाएगा सिक्सटी एट, ट्वेंटी आ गया, ये वन से जाएगा सेवनटीन, कितना बचा रिमाइंडर थ्री। वो कह रहा है कि क्या नंबर ऐड करे जो पूरा सत्रह से डिवाइड हो जाए। अरे ऑब्वियसली बात है, यहाँ सत्रह है, यहाँ क्या तीन है, तो क्या करेंगे चौदह और प्लस कर देंगे तो इसका आ जाएगा ऑप्शन सी चौदह। ठीक है, चलिए करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है, ये एक तरह की स्टेटमेंट है, which of the following statement statements is या आर ट्रू। इज़ मतलब कोई एक है तो सही है तो इज़ आ जाएगा, दोनों सही है तो आर आ जाएगा, और दोनों नहीं है तो तो बात ही अलग है। चलो क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि अगर ऑड की पावर ऑड हो तो क्या ऑड ही मिलता है, और ऑड की पावर इवन हो तो क्या इवन ही आंसर मिलता है। देखते हैं, चलो रैंडमली कोई भी नंबर ले लो, मान लो थ्री ले लिया, अब थ्री की पावर दो करो, थ्री का स्क्वायर नाइन, चलो कोई और ले लो, तीन की पावर चार ले लो, तो कितना आता है नाइन टू नाइन, तब भी कितना आ गया एट्टी वन। तो पावर अगर हमारी इवन रही तो इवन नहीं मिला मुझे, ऑड ही मिला, तो ये पहली स्टेटमेंट तो गलत हो गई। जब पहली स्टेटमेंट गलत हो गई तो इसका मतलब ये है जहाँ जहाँ आपका सेकंड वाले का आंसर आ रखा है, मतलब पहली कह रहा हूँ सेकंड वाली स्टेटमेंट गलत हो गई, तो जहाँ जहाँ आपका सेकंड आ रखा है वो वो क्या हो जाएगा आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, तो वो वाले ऑप्शन नाइदर वन वाला तो अभी देखेंगे, वन और टू दोनों सही ये भी गलत है, ओनली टू सही ये भी सही है, तो आपके ऑप्शन जो है सिर्फ इन दोनों में से कोई एक हो सकते हैं। समझ में आ गया? ऑप्शन आपके जो टिक करने के ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं, फिफ्टी परसेंट चांस आपके बन जाते हैं। चलो अगला देखते हैं, तीन का स्क्वायर, तीन की पावर क्यूब कर दो तब भी कितना होता है ट्वेंटी सेवन, ये भी हमारा क्या बन गया ऑड बन गया। ठीक है, तीन की पावर फाइव कर दो तो ट्वेंटी सेवन नाइन मल्टीप्लाई कर दो, सेवन नाइन सिक्स थ्री बन गया, तब भी हमारा ऑड बना। तो पहली स्टेटमेंट सही है, तो इसका होगा ऑप्शन ए कि पहली स्टेटमेंट ही सही है। ठीक है, समझ में आया? ठीक है, आ रहा हो तो कमेंट करो जल्दी, नहीं आ रहा हो तब भी कमेंट कर देना, बता देना। ठीक है, चलो आते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन कह रहा है how many multiples of six are there from one to two hundred which are not multiple of four. ऐसा क्वेश्चन हम शायद पहले कर चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं है, करा है तो भी ठीक है, जिन्होंने नहीं करा उनके लिए मैं करा देता हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि एक से लेकर दो सौ तक हमारे टोटल नंबर है, कह रहा है उसमें से हमें वो नंबर छांटने हैं जो छः के मल्टीपल हैं, लेकिन वो नंबर नहीं छांटने जो चार के मल्टीपल है। तो इनका पहले एलसीएम ले लो, कितना आ गया छः और चार का एलसीएम हो गया बारह, मतलब बारह के मल्टीपल, बारह कम बारह, बारह दिन चौबीस, ठीक है, बारह तीन छत्तीस, ऐसे कर करके दो सौ तक कितने नंबर बनेंगे हमारे, दो सौ तक करेंगे तो कितने नंबर बनेंगे हमारे, बताओ जल्दी बताओ कितने बनेंगे हमारे, जल्दी बताओ, सत्रह। कितने नंबर बनेंगे, सॉरी सोलह, कितने बनेंगे जी, सोलह बनेंगे। बात समझ में आ रही है, ये सत्रह तो वो इसके पार चला गया ना, कितने बनेंगे सोलह नंबर। अब हमें छः की मल्टीपल चाहिए, तो आपको पता है सिक्सटी तक कितने होते हैं, टेन होते हैं, सिक्सटी तक कितने हो गए, टेन हो गए, वन एट्टी तक कितने हो गए मेरे, टेन टू थ्री कितना हो गया, वन एट वो थर्टी हो गया, एक सौ अस्सी आ गया, बचे कितने बीस, तो बीस में क्या हो गया छः आ जाएगा, सिक्स वन सिक्स, सिक्स ट्वेल्व, सिक्स थ्री अट्ठारह, समझ में आ गया? तो 198 तक तो हमारे यहाँ पर काम चल गया। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो टोटल कितने हो गए? 33। टोटल कितने हो गए? 33 हो गए। तो टोटल नंबर 33 है, उसमें से 16 वो नंबर हैं जो एक्स्ट्रा आ रहे हैं, मतलब जो 4 से मल्टीपल हो रहे हैं, 6 से तो हो रहे हो रहे हैं लेकिन 4 से भी हो रहे हैं। तो हमारा आंसर कितना निकल जाएगा? 33 में से अगर मैं 16 माइनस कर दूँ तो कितना बचेगा? 17। तो 17 वो नंबर है 1 से लेकर 200 तक जो पूरे 6 से ही डिवाइड होते हैं। ठीक है, समझ में आया हो तो ठीक है, नहीं आया हो तो कोई बात नहीं, कमेंट कर देना। नंबर सिस्टम है, थोड़ा बेस लेके चलना पड़ता है, इसलिए थोड़ी लंबी वीडियो हो रही है। ठीक है, चलिए करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन कह रहा है how many zeros are then in the product 45 multiply by 3512। अच्छा, तो क्वेश्चन ये नहीं पूछ रहा कि कितने शून्य हैं, इस तरीके से नहीं पूछ रहा कि इसके अंदर कितने शून्य हैं। देखो कितने शून्य वाला हिसाब किताब अलग होता है, देन वाला फॉर्म अलग होती है। मैं बताता हूँ आपको। जैसे आपका 500 है तो उसके अंदर 2 जीरो आ रहे हैं, लेकिन अगर मेरा, अ, जैसे, अ, 5 0 0 1 0 करते हैं तो शून्य किसके अंदर एक ही है, नंबर ऑफ जीरोस वो अलग है। ठीक है, शून्यों की संख्या जो होती है ना उसमें हम लास्ट नंबर देखते हैं, लेकिन इसने पूछा है कितने शून्य हैं, हमें इससे मतलब नहीं है वो बीच में आया कहीं भी आए, बात समझ में आ रही है। अगर वो बोले नंबर ऑफ जीरोस, शून्यों की संख्या, तो आपको लास्ट नंबर लेना है। बात समझ में आ गया, लास्ट वाले नंबर ही हमारे शून्यों की संख्या होती है। लेकिन इसने पूछा कि शून्य कितने हैं तो, तो वो सबसे आसान हो जाएगा। ठीक है, उसमें हमें कोई नहीं देखना, हमें बस देखना है कहाँ जीरो आ रहा है, बस आंसर। तो इसका मतलब वही है, 45 को मल्टीप्लाई करेंगे 3512 से तो आता है 158040। कितने शून्य, एक ये रहा और एक ये रहा, कितने हो गए 2, तो उसका सीधा सीधा आंसर हो जाएगा बी। कभी कभी वो घुमाने के लिए भी ये सब कर सकता है, ठीक है, बट आपको थोड़ा सतर्क रहना है। वो है नंबर ऑफ जीरोस, जो ये वाली है वो नंबर ऑफ जीरोस है, और बाकी ये है सिर्फ जीरोस, कितने जीरो हैं। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है ए किसी कार्य को 30 दिनों में कर सकता है, किसी कार्य को 30 दिनों में कर सकता है। कह रहा है उसने 6 दिन कार्य करा, सिर्फ 6 दिन कार्य करा, ठीक है, तो कुछ काम बचा होगा, कुछ काम उसने कर दिया होगा और कुछ काम बच गया होगा, तो रिमेनिंग वर्क बेचारे बी को करना पड़ गया होगा। तो उसने बोला है कि बी जो बचा हुआ काम है वो कितने दिन में करता है, 48 दिनों में कर देता है। ठीक है, तो बी की कैपेसिटी पूछ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, पहले इनकी रेशियो बना लो। ठीक है, अगर ए की कैपेसिटी अगर 30 है तो और वो 6 दिन काम कर रहा है तो फाइव रेशियो वन, मतलब कहने का मतलब है कि 5 में से उसने एक काम करा होगा, अगर पूरा काम 5 है तो उसने एक काम करा होगा, तो बचा कितना काम, बचा कितना, फोर बाय फाइव काम बचा। ये कौन करेगा, बी, कितने दिनों में, 48 दिनों में। कैपेसिटी पूछी है, कैपेसिटी मतलब पूरे एक काम वो कितने दिनों में करेगा, तो एक्स दिनों में करेगा। बात समझ में आ रही है भाई, 48 दिनों में चार बटे पाँच काम, तो एक काम कितने दिन में करेगा, पूरा एक काम, एक का मतलब है फाइव बाय फाइव, जो कट के हमारा क्या हो गया, 1 हो गया, एक्स दिनों में करेगा। इसे सॉल्व कर दो आप, सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा।
जब आप इसे सॉल्व करोगे तो देखिए फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फाइव आ गया, फाइव ये नीचे है तो ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो एक्स वैल्यू कितनी आ जाएगी सिक्सटी। मतलब बी को अगर ये काम दिया जाता तो वो साठ दिनों में कर देता। बात समझ में आ रही है? मतलब बी की कैपेसिटी कम है, जिसका टाइम ज़्यादा होता है उसकी कैपेसिटी कम होती है। मतलब ए बहुत जल्दी जल्दी काम कर लेता, समझ में आ गया, और बी जो है लेट काम करता। मतलब इनडायरेक्टली हम ये कह सकते हैं कि अगर टाइम का रेशियो डबल है तो कैपेसिटी क्या हो जाएगी, आधी हो जाएगी। मतलब एक जो है अगर कोई काम एक दिन में करता है तो बी उसी चीज़ को दो दिन में करता, तो ए की क्षमता जो है डबल है बी से। बात समझ में आ गई? मैंने आपको टाइम एंड वर्क का कॉन्सेप्ट भी बता दिया। चलिए करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। कह रहा है तीन नल ए बी सी किसी टंकी को पचास, साठ और पचहत्तर घंटों में भरते हैं। ठीक है, वैसे रियलिटी में इतने बड़े बड़े नल होते नहीं है जितना टाइम लगाते, मिनट हो सकता है, लेकिन कोई बात नहीं भाई, क्वेश्चन है, क्वेश्चन तो जैसे मर्जी दे सकता है। ठीक है, चलो देखते हैं। ए बी सी जो है ये पचास में भरता है, ये साठ में भरता है, ये पचहत्तर में भरता है। तो ये बहुत सिंपल हो गया, वही टाइम एंड वर्क और पाइप एंड सिस्टम एक ही चीज़ है। ठीक है, दोनों सिस्टम जो है एक ही चीज़ है, मैंने आपको बताया। उसमें क्या होता है, नेगेटिव काम होता है, और टाइम एंड वर्क में क्या होता है, नेगेटिव काम नहीं होता। कोई दिक्कत नहीं है, तो सॉल्व करते हैं। इनका आप एलसीएम ले लो, इनका एलसीएम लोगे तो कितना आता है, तीन सौ। बस समझ में आ गया। इसकी रेट हो गई छः, इसकी रेट हो गई पाँच, इसकी रेट हो गई चार। वही छः की रेट से काम करता है, पाँच की रेट से काम करता है, चार की रेट से काम करता है। तीनों मिलकर करेंगे तो कितनी देर में करेंगे, मतलब कितना काम करेंगे, पंद्रह काम। मतलब एक घंटे में पंद्रह काम करेंगे, तो तीन सौ काम कितने घंटे में करेंगे, डिवाइड बाय पंद्रह कर दो, पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, जीरो का जीरो कितना आ गया, बीस घंटे। तो इसका सिंपल सा हो जाएगा बीस घंटे, ऑप्शन सी। ठीक है, सबसे आसान क्वेश्चन था ये। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है the length of two diagonals of a rhombus. यहाँ पर क्या आ गया, सॉरी रोम्बस आ गया, ठीक है, सम चतुर्भुज आ गया। कह रहा है जो इनकी डायगोनल की लेंथ है वो कितनी है, छः और आठ है। What is the length of side, मतलब इनडायरेक्टली वो साइड पूछा है कि साइड कितनी बड़ी होगी। कोई दिक्कत नहीं है, सबसे आसान क्वेश्चन है। पहले हम रोम्बस बना लेते हैं, ठीक है। ये हमारा हो गया, एक मिनट, हम्म, ये हमारा हो गया रोम्बस, ठीक है। अब वो कह रहा है कि डायगोनल्स के जो है वो कितने हैं, आठ और छः है। कितने हैं, आठ और छः, ले लेते हैं। ये हो गया आठ, ये वाला हो गया आठ, तो ये कितना होगा, चार और चार हो जाएगा। ये कितना है, छः, तो ये कितना होगा, तीन और तीन हो जाएगा। अब क्वेश्चन कह रहा है हमें साइड निकालनी है ये, लेकिन आपको एक बात पता होगी कि डायग मतलब रोम्बस की प्रॉपर्टी होती है कि इसके डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं राइट एंगल पे, मतलब ये नाइन्टी डिग्री होगा। तो अगर पाइथागोरस लगाएंगे तो इसका स्क्वायर जमा इसका स्क्वायर इसके स्क्वायर के बराबर है। यहाँ देखो पाइथागोरस लग रही है, तो चार का स्क्वायर क्या होगा, सोलह, तीन का स्क्वायर कितना, नौ, ये कितना हो जाएगा, पच्चीस। तो वैल्यू क्या हो जाएगी साइड की, पाँच, कितने हो जाएगी, पाँच। ऑप्शन ए इसका सीधा सीधा आंसर है। ठीक है, आपको प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए। जब मैं आपको मेंशन कराऊंगा तो सारी प्रॉपर्टी बताऊंगा कि कहाँ कौन सा कुछ कटता है, कौन सा नहीं कटता है, और तीन चार प्रॉपर्टी मैं आपको सिमिलर भी कराऊंगा ताकि आप एक ही प्रॉपर्टी समझ के सारी चीज़ें लगा सकें। ठीक है, चलिए करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
एक बात और, इसके अंदर मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन और देता हूँ। देखो रोम्बस का फॉर्मूला होता है half into D one into D two. आपको पता है रोम्बस का फॉर्मूला ये होता है। तरह क्या सच में रोम्बस का ही एक फॉर्मूला होता है, क्या ये किसी और का फॉर्मूला नहीं बन सकता? तो ध्यान रखना, वही मैंने जो प्रॉपर्टी बताई आपको कि जो भी एक पैरेललोग्राम अगर उसके डायगोनल बीच में बाइसेक्ट करते हैं और 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करते हैं तो ये फॉर्मूला सभी के लिए एप्लीकेबल होगा, चाहे वो स्क्वायर हो, चाहे वो रेक्टेंगल हो, चाहे वो पैरेललोग्राम हो, कुछ भी हो। समझ में आ गया? चाहो तो ट्राई करके देख लेना। ऐसा आप जो है आपको एक बार पैरेललोग्राम बनाना है। ये आपका डायगोनल वन हो गई, ये आपकी डी टू हो गई। एक बार ट्राई ज़रूर करना, आपका एरिया आ जाएगा। नहीं आएगा तो मुझे कमेंट कर देना, मैं उसे सॉल्व करा दूंगा। ठीक है, चलिए करते हैं अगले क्वेश्चन को। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है एक वस्तु का अंकित मूल्य नौ सौ रुपये, ठीक है, एम पी कितना हो गया नौ सौ रुपये, और कह रहा है कि एक व्यक्ति ग्राहक इसे छः सौ तीस रुपये देता है, मतलब जो है खरीद कितने का लेता है वो छः सौ तीस रुपये का। तो भाई सीधा सीधा उस बंदे ने फ़ायदा निकाल लिया, माइनस करेंगे कितने का फ़ायदा हो गया मेरा, बताओ, दो सौ सत्तर का फ़ायदा हो गया। तो कह रहा है कितने परसेंट की छूट दी है, अरे बहुत आसान है भाई, नौ सौ पे उसने दो सौ सत्तर की तो छूट दी है, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर दो, ये कट गया, ये कट गया थ्री से, कितना हो गया थर्टी परसेंट की छूट हो गई। बात समझ में आ रही है आपके, थर्टी परसेंट की छूट हो गई, तो इसका हो गया ऑप्शन ए। ठीक है, ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन था। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है एक वस्तु का अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से 45% अधिक है। कर देते हैं, ये आपका सीपी हो गया, ये आपका एमपी हो गया। अगर मैं इसे सौ रेशियो मान रहा हूँ तो ये कितना हो गया 145 रेशियो। ठीक है, अब कह रहा है यदि 20% की छूट दी जाती है, कोई दिक्कत नहीं है, इसका 10% कितना हो गया 14.5, ठीक है, मतलब चौदह रुपये पचास पैसे हो गया। 20% कितना हो जाएगा, दो से मल्टीप्लाई कर दो, उनतीस हो गया, तो कोई दिक्कत नहीं, ये तो छूट दे दी, तो माइनस किया जाएगा। अगर ट्वेंटी नाइन माइनस करेंगे हम इसमें से, भाई छूट दे दी ना ट्वेंटी नाइन की, तो कितने का हो गया हमारा एक सौ सोलह रुपये की चीज़ हो गई। तो कह रहा है कितना लाभ कमा रहा है, भाई आप डिफरेंस देख लो, लाभ कितना हो गया इन दोनों के बीच में, देख लो आप, लाभ कितना सोलह का, तो इसका हो गया ऑप्शन ए, सोलह परसेंट लाभ वो कमा रहा है। बात समझ में आ गई। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। ये तो बहुत ही आसान था, देख लो, अगर कोई डाउट हो तो बता देना, बहुत ही आसान क्वेश्चन था, आप चाहे रेशियो मान लो चाहे रुपये मान लो। ठीक है, चलो करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन, इसी के साथ हम जो है इस लेक्चर का एंड करेंगे। क्वेश्चन कह रहा है पी रेशियो क्यू।
बना देता हूँ यहाँ पर, पहले आप खुद पढ़ो एक बार देख लो। कह रहा है पी रेशियो क्यू दे रखा है one ratio five, Q ratio R दे रखा है three ratio two, what is the value of P plus Q and Q plus R. भाई आप पहले इसका रेशियो बराबर करनी पड़ेगी। मैं आपको दो तीन तरीके बताता हूँ, समझ में आ जाएगा। रेशियो का ये तरीका बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप ये हो कि लकीर के फ़कीर ना बने, एक ये तरीका तो कोई दूसरा तरीका, तीसरा तरीका, तीन चार तरीके आपको आने चाहिए। भाई अगर ये समझ नहीं आ रहा दूसरा आना चाहिए ना कम से कम, ताकि आप निकाल सको। और हो सकता है उन दोनों में से आपको कोई एक आसान लगे जो आपको फिंगर टिप्स में याद हो जाए। करते हैं, पहला है पी क्यू आर, आप मान लें। अब इनकी रेशियो देख लेते हैं कितनी है, वन रेशियो फाइव और कितनी है थ्री रेशियो टू। इस फाइव को यहाँ कुदा दो, इस थ्री को यहाँ कुदा दो, थ्री वन जा थ्री, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव टू जा टेन। इनकी रेशियो पता चल गई। अब उसने क्या पूछा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में बोला है कि P प्लस क्यू की वैल्यू बताओ, तो P और Q कितना हो गया अट्ठारह रेशियो। उसने बोला है Q प्लस आर की रेशियो बताओ, Q प्लस आर कितना हो गया पच्चीस, तो उसका आंसर हो जाएगा अट्ठारह रेशियो पच्चीस, ऑप्शन सी इसका आंसर है। बात समझ में आ रही है? एक मिनट, क्या आपको ये दूसरा तरीका करना है? देख लो यार, देख लो, आसान तरीका हो जाएगा। दो तीन तरीके आप रेशियो के देख लो। चलो दिखाता हूँ मैं आपको दो तीन तरीके। तो देखिए आपके क्वेश्चन में यही चीज़ गिवन थी, पी क्यू का रेशियो कितना दे रखा था मेरा वन रेशियो, अच्छा उल्टा लिख दिया, ठीक है एक मिनट ठीक करता हूँ इसे मैं, कोई नहीं, हो जाती है गलतियाँ यार, कोई दिक्कत नहीं, रेशियो एक जैसा ही होता है देखने में, कोई दिक्कत नहीं है। पी कितना है वन रेशियो फाइव और थ्री रेशियो टू, ये एक जैसा दिख रहे नहीं, <laughs> इससे थोड़ी गलती हो गई थी, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। ये आपका दे रखा है, तो सॉल्व कैसे करेंगे, हम्म, ये लेते हैं, ये, ये, आ, ये ठीक है, चलो कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको ये जो है ना, आपको क्यू की दोनों वैल्यू दे रखी है, तो इन्हें आपस में मल्टीप्लाई कर दो। थ्री इस पूरे मल्टीप्लाई हो जाएगा, फाइव इस पूरे मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो देखो यहाँ पर क्या बन जाएगा, थ्री, थ्री वन जा थ्री, पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस। देखो रेशियो वही बन गई, तब भी आप ऐसे निकाल सकते हो, ठीक है। ये दूसरा तरीका है, बाकी तीन चार और तरीके हैं, आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं इसे लेक्चर में ही कराऊंगा। बस समझ में आ गई। मैं आपको किसी भी क्वेश्चन को कराने के कम से कम दो तीन तरीके तो बताऊंगा ही बताऊंगा, ताकि ये हो जाएगा कि अगर वो क्वेश्चन उसी तरीके से ना समझ में आए तो आप दूसरे तरीके से कर लें।
ठीक है। थोड़ी सी क्लास ही थोड़ी अजीब सी हो गई थी, क्यों? क्योंकि नंबर सिस्टम के क्वेश्चन इसमें ज़्यादा आ गए थे। मेरे बताने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, जो मैं बता रहा हूँ वो तो कुछ भी नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हैं, बट क्या करें, इतना टाइम की लिमिट नहीं हो पाती। आपको भी अपना काम करने होते हैं, हमें भी अपने काम करने होते हैं। तो जब मैं लेक्चर सीरीज़ चालू करूँगा ना, तो उसके अंदर एक एक चीज़ आपको डीपली बताऊँगा। और सच में अगर आपको लेक्चर सीरीज़ में डीपली चीज़ें पढ़नी है तो आप पक्का इसमें कमेंट करें, मैं देख रहा हूँ, तो ताकि मुझे पता चलेगा कि हाँ भाई कितने बच्चे पढ़ना चाहते हैं। बात समझ में आ गई? तो चलिए इसके बाद करते हैं हम अपनी वीडियो का एंड। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जो होगा लेक्चर सिक्स, ठीक है, प्रैक्टिस सेट सिक्स, ठीक है, बाय।